सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाने वाले हैं घर पर ही बहुत ही सस्ते में और बहुत ही आसानी से ये कमाल की नमकीन। ये किसी भी त्यौहार में आप बना सकते हैं, जैसे दिवाली हो गई और होली तो बस आने ही वाली है। और होली में जब घर पर गेस्ट वगैरह आते हैं या फिर आपके पड़ोसी आते हैं तो आप कुछ ना कुछ स्पेशल नमकीन उनको खिलाना चाहते हैं रोज़मर्रा की नमकीन से थोड़ा हटकर। तो आप ये अक्सर बेकरी वगैरह से लाते होंगे, लेकिन आज हम इसे बनाएंगे घर पर बेहद सस्ते में। आप मुश्किल से इसे बीस रुपए के अंदर ही ढेर सारी नमकीन बना पाएंगे और बहुत ही बढ़िया ये मसालेदार, चटकारेदार, फ्लेवरफुल ये काजू वाली नमकीन होती है जो बिना काजू के बनती है। टोटली इसमें काजू का कोई इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन ये नमकीन किसी एंगल से नहीं लगेगी जब आपके यहाँ रिश्तेदार खाएंगे कि ये जो है बाहर से नहीं लाई गई है। तो चलिए देख लेते हैं इसी की बहुत ही बढ़िया आसान सी रेसिपी। तो मैदा की ज़रूरत होगी हमें, तो हमने एक बड़े बर्तन में मैदा लिया हुआ है। इसमें हम डालेंगे नमक स्वादानुसार। मैदा यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम लिया हुआ है, यानी कि एक कप। तो यहाँ पर मैंने डाला है बिल्कुल ज़रा सा बेकिंग पाउडर। नमक भी डाला है और बेकिंग पाउडर भी डाला है। अगर आपके पास में बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप बेकिंग सोडा भी इसमें डाल सकते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर हम डालेंगे अजवाइन और जीरा। जीरा अजवाइन हमें दोनों डालनी है इसमें फ्लेवर के लिए, या फिर आप जो भी फ्लेवर पसंद करते हैं, अगर जीरा का फ्लेवर पसंद करते हैं तो सिर्फ जीरा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें लगाएंगे मोयन। तो डाल रहे हैं हम यहाँ पर तेल, रिफाइंड तेल या फिर घी का मोयन आप लगा सकते हैं। तो वैसे तो मैं नाप करके आपको दिखा रही हूँ, लेकिन मोयन लगाने का जो सही तरीका है मैं पहले भी अपनी वीडियोस में आप लोगों को कई बार बता चुकी हूँ, वो ये है कि आप थोड़ा-थोड़ा करके तेल डालिए और फिर आप अच्छी तरीके से तेल को या घी को आटे में मिक्स कीजिए और हथेलियों से रगड़ते हुए मिक्स कीजिए। अगर कोशिश करें आप दोनों हाथ यूज़ करें तो बहुत ही बढ़िया मोयन लगता है। दोनों हथेलियों के बीच में आटा रखकर रगड़िए अच्छे से। फिर आप इस आटे का लड्डू जैसा बांधिए। अगर वो लड्डू जैसा बंध रहा है यानी कि होल्ड शेप में आ रहा है, इसका मतलब है कि जो मोयन है वो बढ़िया लग गया है। और अगर होल्ड शेप में नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा तेल और डालिए और अच्छे से आटे के साथ में मिला दीजिए। इसके बाद नॉर्मल पानी डालते हुए, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम मीडियम सॉफ्ट एक डो यानी कि आटा तैयार करेंगे। आटा बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। तो बिल्कुल थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में जो है आप पानी डालते हुए आटा को गूंदिए। तो देखिए आटा हमने यहाँ पर लगाकर तैयार कर लिया है। इसे थोड़ा सा गूंद लिया है। पाँच मिनट के लिए इसे रख दीजिए आराम करने, तो ये बढ़िया तरीके से सेट भी हो जाता है। इसके बाद हम इसे बनाएंगे। तो काफ़ी बड़ी-बड़ी लोई लेनी है, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। मोटा ही इसे बेलना है और कोशिश करें कि आप जो है सूखे मैदे की मदद ना लेनी पड़े। अगर आज चिपक रहा हो आटा नीचे बोर्ड पे, रोलिंग बोर्ड पे, तो आप इसमें थोड़ा सा तेल नीचे लगा सकते हैं। और जिस तरह मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ कुछ इसी तरह इसे एडजस्ट करें, क्योंकि इसे हमें बहुत ज़्यादा बड़ा और पतला नहीं बेलना होता है, इसलिए सूखे आटे की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आटा जितना मोटा रखेंगे आपके जो काजू हैं उतने खस्ता, मोटे और काजू वाले शेप में दिखेंगे। अब इस तरह से एक हमें ढक्कन की ज़रूरत होगी। कोई भी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल का ढक्कन ले लीजिए या फिर घर में कोई सिरप पड़ा होगा, जो दवाओं वाले सिरप होते हैं उसमें आते हैं ये मेटल वाले ढक्कन, तो उससे आप काट सकते हैं। छोटा ढक्कन लेंगे तो छोटे काजू निकलेंगे, बड़ा ढक्कन लेंगे तो बड़े काजू निकलेंगे। प्लास्टिक के ढक्कन से भी जो कोल्ड ड्रिंक बॉटल के ढक्कन होते हैं उससे आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ये जो मेटल वाला ढक्कन होता है इससे ज़्यादा बढ़िया बनते हैं। अगर आपके पास कुकी कटर है तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन ढक्कन तो हर किसी के घर में ही मिल जाते हैं अगर आप ढूंढेंगे तो। इसी तरह से बढ़िया छोटे छोटे क्यूट क्यूट और मोटे मोटे से काजू हमको निकालने हैं। तो देखिए बस उसी के ऊपर लाइन में आगे आगे रखते जाना है थोड़ी सी मोटाई में, और अर्धचंद्राकार टाइप के जो है इसमें ये निकलते जाएंगे, जो देखने में बिल्कुल काजू की तरह ही लगते हैं। आप चाहें तो इसमें जो हमने आटा लगाया है इसमें हमने बहुत ज़्यादा कोई चीज़ें नहीं डाली हैं, आप चिली फ्लेक्स वगैरह भी डाल सकते हैं, लेकिन मार्केट वाले जो बनाते हैं बेकरी वाले उसमें चिली फ्लेक्स नहीं डाला होता है, अजवाइन या जीरा ही पड़ा होता है। तो बस इसी तरह से हमें सारे काजू दोस्तों बनाने हैं। अगर आपको प्रैक्टिस नहीं है तो आप साइड से काटना शुरू कीजिएगा, इससे आपकी जो पूरी ये रोटी है ये नहीं बर्बाद होगी। तो देखिए कुछ मैंने इसी तरह से इतने सारे काजू काट लिए हैं, बाकी का जो आटा बचेगा उसे भी हम इसी तरह से काट लेंगे। तेल चाहिए होगा डीप फ्राई करने के लिए, तो तेल को हम पहले मीडियम हॉट ही गरम करेंगे, इसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। यानी तेल को हमें सुलगाना नहीं है, यानी बहुत ज़्यादा हॉट नहीं करना है। मीडियम हॉट तेल में हम काजू छोड़ते जाएंगे। आप देख रहे हैं कि काजू जैसे ही हम डाल रहे हैं तो तुरंत इसमें ढेर सारे बबल नहीं आ रहे हैं, यानी कि धीमी आंच में डालना चाहिए आपको ये सारी चीज़ें। जब भी आप कोई भी इस तरह की खस्ता चीज़ें बनाते हैं, कचौरी वगैरह, तो बिल्कुल धीमी आंच पर ही इन्हें पकाएं। शुरुआत में कुछ इस तरह के वाइट बबल्स होंगे और इसके बाद जैसे जैसे ये पकने लगेंगे, पकते जाएंगे, तो जो ये बबल्स आ रहे हैं ये ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे, यानी क्लियर हो जाएंगे। तो बस बीच में आप थोड़ा सा फ्लेम को एडजस्ट कर सकते हैं, यानी घटा बढ़ा सकते हैं। जब आपको लगे कि काजू जो है यानी ये नमकीन आधी से ज़्यादा फ्राई हो चुकी है, पक गई है, तो आप गैस की फ्लेम को थोड़ा बढ़ा दीजिए। थोड़ा सा डार्क कलर आने तक इन्हें फ्राई कीजिए, बीच बीच में इन्हें पलटते भी रहिए। आंच को ज़्यादा तेज़ कर देंगे तो मोटे होने के कारण अंदर से कच्चे रह जाते हैं, जिससे ये खस्ता नहीं बनते हैं। और बस हम इन्हें निकाल लेंगे।
तो मोयन इसमें अच्छे से डालिएगा। अब हम इसका एक मसाला बना लेंगे। जब हमारे सारे काजू बन जाएंगे तो हम एक कटोरी में लेंगे थोड़ा सा आमचूर का पाउडर, थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा सफ़ेद नमक, और इसी में हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा ही, जितना हमने सफ़ेद नमक लिया लगभग उतना ही काला नमक। आप चाहें तो सफ़ेद नमक को यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। आमचूर पाउडर नहीं है तो उसकी जगह पर आप ले सकते हैं चाट मसाला। ये है हमारे पास, यहाँ लास्ट में मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर। आप इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे जो कलर है वो बहुत बढ़िया आता है और ये तीखे बनेंगे। बस ये जो हमारा मसाला है ये बन कर के तैयार है हमारे काजू को फ्लेवर देने के लिए। तो बस गर्मा गर्म काजू में ही हम ये जो मसाला का जो हमने तैयार किया है पाउडर्ड मसाला, इसे डाल देंगे और एक बार अच्छी तरह से इसे टॉस कर देंगे, जिससे कि जो मसाला है वो अच्छे से चिपक जाए सारे काजू में। अगर ये मसाला काजू में अच्छे से नहीं चिपक रहा है दोस्तों, तो उसके लिए ये टिप है कि आपने जो कढ़ाई में भी तेल में फ्राई किए हैं तो वही तेल ले करके इसमें आठ से दस बूंद तेल आप डाल दीजिएगा ऊपर से, और फिर से एक बार इन्हें अच्छे से टॉस कर लीजिएगा, नहीं मिक्स कर लीजिएगा, तो मसाला अच्छी तरीके से चिपक जाएगा। और देखिए सारे काजू जो है बढ़िया फ्लेवर से कोट हो चुके हैं और बस सर्व करने के लिए तैयार हैं। जैसे ही पूरी तरह ठंडे हो जाएं बहुत ही खस्ता रहेंगे दोस्तों। तो मुझे उम्मीद है कि ये नमकीन बनाने में आपको कोई परेशानी नहीं आएगी और आप ज़रूर इस होली पर इसे ट्राई करेंगे। होली पर ही क्यों, दिवाली पर ट्राई कीजिए या फिर ऐसे भी ट्राई कीजिए। मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता ही है और कमेंट करके बताएं कि वीडियोज़ कैसी लगी और शेयर भी कर दीजिए सभी के साथ में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इसी तरह की आसान रेसिपीज़ के लिए।